आज हम लोग आपकी कक्षा 12 की अनिवार्य संस्कृत में पाठ है ऋतुवर्णम्, जिसका कि हिंदी अनुवाद है ऋतुओं का वर्णन। आज हम लोग इस पाठ के इस शीर्षक में आए हुए इस श्लोक का संदर्भ और हिंदी में अनुवाद करना सीखेंगे। लेकिन सबसे पहले हम लोग इन सभी संस्कृत शब्दों का हिंदी अर्थ जानेंगे, फिर उसके बाद हम लोग इसका हिंदी में अनुवाद करना सीखेंगे। ठीक है, तो चलिए सबसे पहले हम लोग इन सभी शब्दों का हिंदी अर्थ जान लेते हैं। वर्ष प्रवेगाह, वर्ष प्रवेगाह मतलब वर्षा की झड़ी, वर्षा की झड़ी। विपुलाह, विपुलाह माने अधिक, विपुलाह माने अधिक। पतंती, पतंती माने पड़ रही है, पतंती माने पड़ रही है। प्रवांति, प्रवांति माने बह रही है, प्रवांति माने बह रही है। वाताह माने वायु, वाताह माने वायु। समुदीर्ण वेगाह, समुदीर्ण वेगाह मतलब तेज, तेज। प्रनष्ट कूलाह, प्रनष्ट कूलाह मतलब किनारों को तोड़कर, किनारों को तोड़कर। प्रवहंती, प्रवहंती माने बह रही है या बहा रही है, बहा रही है। शीघ्रम, शीघ्रम माने शीघ्रता से या तीव्रता से, कोई एक बोल सकते हैं। नद्यो, नद्यो माने नदियाँ, नद्यो माने नदियाँ। जलम माने जल, जलम माने जल। विप्रतिपन्न मार्गाह, देखिए विप्रतिपन्न मार्गाह मतलब होता है अपना रास्ता बदल कर, अपना मार्ग बदल कर, कोई भी एक बोल सकते हैं। ठीक है, तो सभी शब्दों का हिंदी अर्थ हो गया। चलिए अब हम लोग इसका हिंदी में अनुवाद करना सीखते हैं। तो सबसे पहले आप हेडिंग डालेंगे हिंदी में अनुवाद और डैश डाल करके लिखेंगे वर्षा की, वर्ष, वर्षा की अधिक, विपुलाह अधिक, वर्षा की अधिक झड़ी, प्रवेगाह झड़ी, वर्षा की अधिक झड़ी पड़ रही है, पतंती पड़ रही है, वर्षा की अधिक झड़ी पड़ रही है। तेज, समुद्रीर्ण वेगाह तेज वायु, वाताह वायु, तेज वायु बह रही है, प्रवांति बह रही है, तेज वायु बह रही है। किनारों को तोड़कर, प्रनष्टकूलाह किनारों को तोड़कर अपना मा, अपना रास्ता बदलकर या अपना मार्ग बदलकर, विप्रतिपन्न मार्गाह अपना रास्ता बदलकर, किनारों को तोड़कर अपना रास्ता बदलकर नदियाँ, नदियों नदियाँ तीव्रता से, शीघ्रम तीव्रता से, नदियाँ तीव्रता से जल, जलम जल बहा रही हैं, प्रवहंती बहा रही हैं। किनारों को तोड़कर अपना रास्ता बदलकर नदियाँ तीव्रता से जल बहा रही हैं। पूर्ण विराम लगा देंगे और आपका अनुवाद पूरा हो जाएगा। चलिए पूरा अनुवाद हम लोग एक बार फिर से देखते हैं, लेकिन अब की बार मैं केवल हिंदी बोलूँगा, आप ध्यान से सुनिए। वर्षा की अधिक झड़ी पड़ रही है, तेज वायु बह रही है, किनारों को तोड़कर अपना रास्ता बदलकर नदियाँ तीव्रता से जल बहा रही हैं। पूर्ण विराम लगा देंगे और आपका अनुवाद पूरा हो जाएगा। अब हम लोग लिखेंगे कैसे, चलिए थोड़ा सा ये भी देख लेते हैं। तो सबसे पहले आप प्रश्नोत्तर नंबर डालेंगे, उसके बाद संकेत डाल करके जिस श्लोक का अनुवाद लिखेंगे, जिसको हल करेंगे, उसके शुरू का और डॉट डॉट करके अंत का थोड़ा सा लिख लेंगे। देखिए संदर्भ लिखना अनिवार्य होता है, दो नंबर का होता है और पहले आपको संदर्भ ही लिखना होता है। तो अगली हेडिंग डालेंगे संदर्भ और डैश डाल करके लिखेंगे प्रस्तुत संस्कृत श्लोक हमारी पाठ्य पुस्तक हिंदी के दिग्दर्शिका खंड में संकलित ऋतुवर्णम् पाठ के वर्षा शीर्षक से उद्धृत है। पूर्ण विराम लगा देंगे और आपका संदर्भ पूरा हो जाएगा। चलिए अब हम लोग थोड़ा सा इसका अनुवाद भी देख लेते हैं। तो देखिए आप हिंदी में अनुवाद हेडिंग डालेंगे और लिखेंगे, जैसे मैंने बताया है वैसे ही लिखा है, तो आप भी पढ़ लीजिए। वर्षा की अधिक झड़ी पड़ रही है, तेज हवा बह रही है, किनारों को तोड़कर अपना रास्ता बदलकर नदियां तीव्रता से जल बहा रही हैं। पूर्ण विराम लगा देंगे और हिंदी में अनुवाद भी पूरा हो जाएगा।